आशिश इसमें से दो शेर आप देखिए एक तो जूबिलेंड इंडस्ट्रीज ये कितना आपको ठीक लग रहा है और दूसरा बिल्ट यानि कि बलारपूर इंडस्ट्रीज ये दोनों ही पोजिशन्स रखने वाली है या फिर प्रॉफिट बुक करने वाली है स्पेशली चल रहा है जूबिलेंड इंडस्ट्रीज इसके पहले जो फॉल स्टॉक में आता हुआ नजर आया था उसका एक रियाक्शन यहां फिलाल भी करें यह जो स्टॉक है इसके लिए मैं अगर मेरे शाड़ इंडिकेटर्स यूज करके देखता हूं तो करीबन 341 एक ऐसा लेवल है जिसके यहां पर एक स्टॉक फेस कर सकता है तो मैं मानता हूं कि 340-342 के लेवल के बीच में इसमें प्रॉफिट बॉकिंग करना चाहिए क्योंकि जिस तरह से सेलिंग प्रेशर इस टॉक में नजर आ रहा है तो वहां पे सस्टेन होना थुड़ा दिक्कत वाली बात होगी तो वापस बाद में इसमें अपर्शुनिटी मिल सकती है वापस प्रॉब जोबलेंट लाइफ साइंसिस है और दूसरा बेल्ट यानी कि बलारपुर इंडास्रीज अगर हम बलार पूर इंड़सुरी तो बलारपुर इंडेस्टीज के लिए चाट देखते है तो पिछले करिंग रिइंग सेशन में एक डायरे में गुम्टा हुआ नजर रहा था पिसली चार्ट सेडिंग सेशन की बाद करते हैं तो यह जो दायरा था वो बहुत ही कम भूटा हुआ नजर आ रहा था फिलाल अब इस टॉक को देखते हैं तो आठ नौ परसेंट की बड़त के साथ यह स्टॉक प्रेंट करता हुआ दिख रहा है नाइटीन रूपीस मुझा रेक्मेंड करूंगा एटीन रूपीस एटीन रूपीस सेवेंटी बैसे गाओ ठीक है